गुर्वीरिंग आला फियूं कैसे हैं आप लोग आसा करता हूं सबी लोग कुसलमंगर से होंगे तो चलिए नई उर्जा के साथ आज पुना देखते हैं एक्टिब से पैसी बनाना बहुत आसान तरीकों से और यह आपको प्रजेंट का थार्ड पार्ड है जो है उसको भी आप महां से देख सकते हैं क्राम से अग्रेजी ब्याकरण का एक क्राम से जो वीडियो आप हार टापिक पर आपको मिलेगा हमारे यूट्यूब चनल के इंडिया अकेडिमिक मार्द्यम से चलिए देखते हैं प्रजेंट कांटो स्टेंस का कैसे बनाया जाता है देखिए जब इंट्रोगेटी सेंटेंस आपको होगा तो पैसी वाइस भी उसका बनेगा इंट्रोगेटी भी बनेगा ध्यान देजिएगा जब कि सिवा की सुरुवत क्या से होती है तो उसके लिए हम हेल्पी उमर का प्रियोग करते हैं जो एक करता के उनसर पहले लगा जाता है तो जहां आपकी वाइस ने में आप देखेंगे कि सुब्जेट Güway का प्रियोग की आनُसर सही करिया का प्रियोग किया गया है। पर्योब करते हैं, तो चलिए देखते हैं, एक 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 इसामपल सिखेंगे, इसको ध्यान से देखिएगा, और पेपर, और पेड ले लिजिए, और जो रूल है आप, इसको आप क्या करेंगे, लिपी बद करते रहें, क्योंकि ये रूल नहीं चुहें, पूरा सेंटेंस हैं, पूरा सेंटेंस का स्ट्रेक्चर है, जैसे पहला कर दें, एक जामपल, आर यू रीडिंग, आर यू रीडिंग, आर यू रीडिंग अभूक, ये आपका सेंटेंस है, इसमें आप देख रहे हैं कि इस एमार का प्रियुक किया गया है, और इस एमार प्रियुक के साथ जो ह किसी बनी का प्रियुक किया गया है तो इस इन्हीं का प्रियू किया गया है सुझो थेरियों फेसिपनिम्下次 थेरी आफ पिति खरूप किया गया था आपने लगा लिया इस अब तीनु में इस एक लग जाने के बाद हमें लिखना है क्या आपजेट आप माने हैं इसको आप लिख देजी एबुक यहां तक हो गया अब आगे बढ़ेंगे जब नहीं है तो नहीं लगाएगे इसके बाद लिख देंगे यह बियांद दीजिएगा बियं का प्रेयोग सभी सेंटैस में होगा यानी प्रेयन का प्रेयNow किया जाता है वर्क की थार फर्म क्यों करेंगे रिट का थार फर्म हो जाएगा आपका रिट रिट इसके बाल लिख देंगे दाई अब आपका दिया है सब्जेक्ट यू तो यू को हो जाएगा आपका यू यह परसंटेंस बन गया इस ए वो बें रिट बाई यू दूसरा एग्जामपल आप देखते हैं नेक्स एग्जामपल में है इस मोहन इस मोहन प्लेंग क्लिकिट यहाँ पर भी आप देख रहे हैं पहले आप इसमें छाट लिजी यह आपका क्या है अब्जेक्ट है यह क्या है वर्व है यह है आपका सब्जेक्ट तो यहाँ हमें वहीं काम करना है साहिक क्रिया के प्रियोग अब्जेक्ट के अब्साल लगाना है इसमें क्या दिया है क्लिकेट क्लिकेट भी क्या है सिंदुर नमबर है, इस, इसके बाद अभी प्लिक देंगे, अब इकष्ट की माना है, आपने क्या टिक इट है, तो होगिया, फिलिक इट, नाट है, नहीं, नहीं लगाएंगे, इसके बाद प्रियों करेंगे, बियंकर, अबगर की ठाट फर्म होजाएगी, प्लेक की ठाट पहुंआ जाएगा आपका प्लेट प्लेट हो गया आप्टर डेट बाई लगाएंगे इसके बाल ही देंगे सब्धिक जो सब्धिक्ट्या इसमें मोहन तो मोहन को जाएगा मोहन किसी का नेम हो नेम को हमेशा नेम में ही चेंज करते हैं मेट्स देखते हैं नेट्स एक्जांप पर इससी टेकिंग दा मेडिसीन इसमें भी आप साथ लेजिए आपका क्या है और जेट है यह वर्म है यह सब्जेक्ट है यहां पर हम लगाएंगे मेडिसीन के अनुसार क्या लग जाएगा इजी लग जाएगा इसके बाद ऑब्जिक्ट जो माने हैंगे तो मेडिसीन हो गया न है नई इसके बाद किसका प्रेव करेंगे being का प्रेव करेंगे प्रेंग के बाद बज़ कि थो लगाएंगे take का थम्पर हो जाएगा taken इसके बाद लगादेंगे by और C है तो C को change करदेंगे C का होगा आपका यह बन गया is the medicine being taken by her next example देखते हैं M.I.0 M.I.0 teaching you English यह हो गया आपका इसमे भी आप काउट कर लेजी यह आपका आपजेक्ट है यह भी आपजेक्ट है यह वर्व है यह क्या है subject यानि कि यह है आपका टू आपजेक्ट आप दर पैसे वाइस है यानि जब किसी भी वाकी में दो आपजेक्ट एक अई साथ आ जाते हैं उसको हम टू आपजेक्ट आप दर पैसे वाइस कहेंगे और उसमें करते क्या है यह आपका आपजेक्ट टू है यह इसका object बन है तो क्रिया के तुरंद आपजेक्ट को क्या बनाते हैं हम subject बनाते हैं यानि कि हम इसको लेकर चलेंगे नग की English को आप देख रहा है हमें इसे बार पहले लगाना है तो U के साथ क्या लग जाया आप लग जाया आप लगा देंगे R इसके बाद object लिख देंगे क्या है आपका U U हो गया अब इसमें आप देख रहा है NOT देखिए इसमें नाट यहा है तो नाट अप लग लेंगे R U NOT इसके बाद हो जायाएगा B B इसके बाद बर के थटार हो जायाएगी T इसके थटार हो जायाएगा T इसके बाद Y लगाना है एक उससे पहले जो आपका object उसरा बशा हुआ है आप यहाँ पर इसको इसके बाद हो जायाएगा B अब इसमें क्या देखिए I I को क्या हो जायाएगा Me यानि I को चेंज कर देते हैं किसमें Me में चेंज कर देते हैं Next देखते है आचवा Is it the pure Ringing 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 the bell अब यहाँ पर देख लेजी यहाँ पर भी आप मेंसर कर सकते हैं काउट कर लेजी यह object है यह आपका verb है यह क्या है आपका subject बहुत असान है एक्टिप से पैसे बनाना और यह हर परिक्षाव में पूछता है यह उनद नमर के लगा हर जगह आपको यह एक दो question जरूर मिलेंगे करने के लिए जब हम हर जिस से तयार रहेंगे तो किसी भी परिक्षा का हममें देना हो एक्जाम देना हो कोई परिक्षा और उसको हम क्या कर सकते हैं बीट कर सकते हैं यह यह कहे तो अच्छा marks गेन कर सकते हैं यहाँ पर दिया है दा बेल दा बेल क्या है? सिंगनल नमर के लगा देंगे इस इसके जो बाद आपजिक्ट दिया है तो इसका हो जाएगा आपका दा बेल इस दा बेल नाट है नहीं है मत लगाएगे, बीइं का प्रयोग करिए बीइं का प्रयोग आपको हमेशा करना है अब की थर्ड फार्म हो जाएगी रेंग, रेंग, रंग आर ये ये थर्ड फार्म हो गया आप्टर देट बाई लगा देजिए इसके बाले दिये दा तियू ये बन गया आपका एक्टिव आयस से पैसे वायस प्रजेंट का अट्रोगाटे संटेंस यहाँ पर आप देख लेजी एक बातावर आप सब बताएंगे यहाँ जो हेंपी मर का प्रयोग क्या जाता है और इसी साबिट का जो आप्जिक होता है इस आबिट के अनुसार यहाँ पर भी क्या क्या जाता है साहकरिया का प्रेव क्या जाता है याणि यह भी इंत्रोगेटिव होगा तो पैसे वायस पर आपका इंत्रोगेटिव क्या बनेगा इसके बाद हम आपिब ली देंगे जो माने अप्योग जो उसमें दिया गया है उसको रख देंगी नाट रहेगा तो लगाएंगे नहीं रहेगा तो नहीं लगाएंगे बीग का प्रियोग जो है आपको हमेशा करना है यानि जो आपके लिए निसस्री है वो आप बींग का प्रियोग आपको हमेशा करना है अब वर्ग की थर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर्फर् अब्जेक्टिव आईस से पैसी वाय शहूक मेंं, प्रफिणेक्टिव के सी का पेवक क्या जाता हूं जैसे अगर आजाए आर यू abusing me यहां पर आप देख लिजी यह आपका क्या दिया है Present Contations का Interrogative है यह आपका object हो गया यह आपका subject 1 हो गया यह आपका subject हो गया जब हम मी को आई में बदलते हैं उसी तरह आपी को किसे बदलेंगे हम आई में और i के साथ क्या लग जाता है am लग जाता है am हो गया इसके बाद मी को छेंज कर दिये am mean इसके बाद हम लिखने am not नहीं नहीं लगाएंगी discl…. being का प्रियोप करेंगे वाद की थर्ड फर्म हो जाएगा abuse, abuse का थर्फर्म हो जाएगा abused इसके बाद गाल देंगे और you का चेज करेंगे इसका बाद हो गया ये ay being abused by you next example देखते है easy is he not calling me क्या वो मुझे नहीं बुला रहा है यहाँ पर भी देख लेजी यहाँ पर अगर माल लेते हम me आपका है object यह क्या आपका वर्म है यह आपका है subject ठीक इसी तरह यहाँ पर भी हो जायागा I और I के साथ हो जायागा M इसके बाद I इसके बाद इसमें not दिया है तो not लगा लेंगे not के बाद हो जायागा being इसके बाद बाद के थाफ़म लिखना आए तो थाफ़म काल का थाफ़म हो जायागा काल इसके बाद बाई और यह को बदल देंगे He को बदल देते हैं किसमे He में देदेते हैं इसके वागे am I not being called by Him Next इसी लाइकिं यू यहां पर यह आपका अब्जेक्ट है यह आपका क्या है वर्म है यह आपका क्या है सब्जेक्ट यहां पर भी आप चेंज करेंगे इसके बाद देंगे आप यू nah वर्म नहीं है नहीं कर देंगे अगर फिथा प्रियुक्र है या मैं का हो जाएगा यू इसके बाद बाई शीक हो जाए गया का यह बन गया आर यू बें लाइट बाई हर नेक्स एजांपर लोग देखते हैं इसमोहम इसमोहम राइटिंग में लेटर यह आपका क्या है अबजेक्ट यह भी क्या है अबजेक्ट यह है आपका अबजेक्ट यह है आपका सब्जेक्ट यहां दो आपजेक्ट यह दिया गया है तो क्या करेंगे आपको बताया है हमने यह आपजेक्ट टू है आपजेक्ट बन है और लिख देंगे आपको I, M I, इसके बाद ना थेन नहीं नहीं लगाएंगे B, M I, B, वलकि थर्ड फारं, राइट का थर्ड फारं हो जाएगा, रिटेंग, इसके बाद बाई लगाना है, उससे सिर्फ आले जो आपका दूसरा बिख है, वहाँ पर उसके यहाँ आपका करेंगे लिख लेंगे, इसके बाद बाई हो जाएगा, और मोहन पर हो जाएगा, यह बने गया, M I, B, रिटेंग, एलेटर बाई, मोहन, एक और एजापल देख लेते हैं, नेक्स एजापल जैसे है, Are we not helping you, क्या हम आपकी मदद में कर रहे हैं, अब यहाँ पर देख लेज़े, यह क्या है, अपका आपजेक्ट है, यह वर्ब है, यह क्या है, अपका आपका आपजेक्ट है, इसको बनाने के लिए क्या क्या करेंगे, वहीद काम फिरेंगे, U को बनाएंगे तो U के सथ के लगा देंगे आप R का प्लीड कर देंगे U के साथ आप लगा लेंगे R, यहां पर हो जाएगगा आपका R इसके बाद U, Nat है, तो Nat इसमे लगाएगे इसके बाद कर देंगे, B अगर की थर्ट पर्म हो जाएगी इसके वाले कि देंगे बाई और वी का हो जाएगा अस यह सारी चीज़े हमने बताया हैं किस प्रणावर को किसमे चेंज करते हैं आई का मी होगा यू का यू, वी का अस, दे का दें, एका हिं, सी का हार और कोई भी नेम आय तो नेम को नेम में अगर हो आय तो बाई होम में इसका प्रिव करते हैं यह हम पिछली वीडियो में बता बना चुके हैं या बता दियें, अगर आपने नहीं देखा इसको तो जाकर वहां पर आपके करेंगे प्लेलिस्ट के सिजा करके अब इसको देख सकते हैं वहां से आपको सारी चीज़े करिये हो जाएगी ठीक है दोस्तों तो आज है यह रहा है आपका पार्ट थरी और अगले बार जब आपको मिलेंगे तो पार्ट फोर हम आपको पढ़ाएंगी तो यहां तक आप लोग देखें हमारे वीडियो को अच्छा लगा होगा यदि ऐसा लगता है कि हमारी यूटूब चनल के मादेव से आपको कुछ घार की प्राक्ति हो रही है तो इतना हग है कि आप लाइक और वड़ाएंग जरूर कर देजिए क्योंकि इससे क्या होता है कि कुछ एनेर्जी मिलती है मौनोबल बढ़ता है कुछ और करने का तो इत हमबल रिक्वेस्ट आप लोग से रिक्वेस्ट है कि और ओक Humble आप जरूर चरीए यहां तक वीडियो को बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद